एक तरब जहां कोरोना वैस्ट रिक महामारी से पूरे देश में दिन पर दिन मरीजों की संख्या बढ़ती जा रहे हैं वहीं बिहार की राजधानी पटना में भी मरीजों की संख्या बढ़ने लगी है पटना के अलवा ग्रामीन छेत्र में भी इस बीमारी ने अपना पैर पसाड़ा है सोंबार को जिले के नौवतपूर ठाना छेत्र के एक गाउं में दो साल का बच्चा कोरोना पोजेटिव पाया गया जिसके बाद से पूरे इलाके में हर कंप मच गया जब इसकी खबर स्थानिय प्रसासन को लगी तो तुरंत प्रसासन ने उस गाउं को सील करते हुए गाउं के लोगों को घर में रहने का निर्देश दिया और बच्चे के परिवार के लोगों से बच्चे एवं उनके माता पिता की जानकारी ली साथ ही सभी लोगों को स्वास्त जाज करने का निर्देश दिया हाला कि परिजनों के मुताबिक बच्चा का पिछले एक सब्ता से पटना में इलाज चल रहा था हम लोगों को सुचना मिली है गिलास्तर से यह के हम लोग के ग्रामीन एरिया से एक पंचायत है नवहीं वहां से एक बच्चे में संक्रमन की पुष्टी हुई है अभी एहतियात के तौर पे वहां पे जो उसका गाउं है वहां पे जाके हम लोग पूरा उसको सील करवा के और जहां-जहां उसका ट्रेवल हिस्ट्री या जहां-जहां इलाज के क्रम में उसके परिवार के लोग या